Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में rajasthan ptet 2021 की परीक्षा के लिए राजस्थान जीके का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने सारी नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज का टारगेट रहेगा इस वीडियो पर 200 लाइक का। यदि इस वीडियो पर 200 लाइक आते हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए और भी वीडियो ला सकूं। सो गाइस, आज का हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा कि वर्ष 1942 में जब महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किया तो उनके समर्थन में राजस्थान के किस स्वतंत्रता सेनानी ने 13 दिन तक उपवास किया था? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन सी जो है आपका शोभा राम बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन है, केसरी सिंह बारहट ने स्वतंत्रता संग्राम में क्या योगदान दिया था? उन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियों को राजस्थान में आगे बढ़ाया। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रकाशित सर्वप्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र था। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सज्जन कीर्ति सुधाकर। अगला क्वेश्चन है गाइस, नागौर में किस सूफी संत की मजार है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। नागौर में किस सूफी संत की मजार है? शेख हमीदुद्दीन। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। बांगड़ी बोली प्रचलित है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कोटा बूंदी, सीकर, झुंझुनू, अलवर, भरतपुर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। डूंगरपुर, बांसवाड़ा। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, जोधपुर के निकट आरसिया मंदिरों का समूह किसकी देन है? राठौड़, गहलोत, चौहान, प्रतिहार। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, प्रतिहार। जिस क्षेत्र में नौटंकी सर्वाधिक लोकप्रिय है वह है भरतपुर, बाड़मेर, कोटा, उदयपुर। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, भरतपुर। अगला क्वेश्चन है गाइस, जांगल बीकानेर का प्राचीन नाम निम्न में से किसके पूर्वजों का राज्य माना जाता है? जनक, पांडव, यादव, कौरव।
ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कौरव। ओके, अगला क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान में उत्तराधिकार की प्रथा, सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा, वंशानुगत थी। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, चीनी नागरिक हेनसोंग ने राजस्थान के निम्न में से किस स्थान पर भ्रमण किया था? नागौर, जयपुर, भीनमाल, अलवर। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भीनमाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है गाइस कि गोडवाड सिरोही आबू मेवाड़ व गुजरात के जैन धर्म के एक तीर्थकर के जीवंत स्वामी स्वरूप की परिचायक मूर्तियां सर्वाधिक संख्या में निर्मित हुई हैं। यह जीवंत स्वामी तीर्थकर हैं पार्श्वनाथ, नेमिनाथ, महावीर स्वामी, आदिनाथ। ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, महावीर स्वामी। अगला क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान में पोमचा किसे कहते हैं? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। राजस्थान में पोमचा कहते हैं तो पोमचा महिलाओं की ओढ़नी विशेष को कहते हैं। तो ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान में बौद्ध संस्कृति के अवशेष कहाँ मिले हैं? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा, ये मिले हैं बैराठ में। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस। क्वेश्चन है कलीला दमना है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आंसर चूज कर कीजिए, फिर आंसर बताइए आप लोग। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। मेवाड़ शैली की कहानी के दो पात्रों के नाम कलीला और दमना। राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार क्षेत्र है। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार क्षेत्र है बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, 76 क्वेश्चन है गाइस कि सेवण क्या है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सेवण क्या है? सेवण जो है ये कम वर्षा में उगने वाली घास है। तो जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है। क्वेश्चन है गाइस, जिस राज्य के साथ राजस्थान की सबसे ऊंची अंतरराज्यीय सीमा है वह है गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान के पश्चिमी भाग में वन किस रूप में है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, कांटेदार पेड़ व झाड़ियां मरुद्भिद के रूप में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन है गाइस कि जावर खान किस जिले में है? उदयपुर, सवाई माधोपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद।
ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, उदयपुर। राजस्थान के जिस जिले में 21 जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं वह है चीरू, बांसवाड़ा, नागौर, जैसलमेर। ऑप्शन बी जो है आपका बांसवाड़ा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है गाइस, अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिस जिले में तेल और प्राकृतिक गैस की संभावनाएं अच्छी हैं वह है बाड़मेर, जालौर, जैसलमेर, गंगानगर। ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है गाइस, जिस नदी का जल किसी खुले महासागर में नहीं पहुंचता है वह है साबरमती, माजम, कातली, सोम। कातली, ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। जो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या राजस्थान से नहीं गुजरता है वह है, सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा, 23 यानी कि 23। डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, जिस नदी का जल अरब सागर में प्रवाहित नहीं होता है वह है खारी, सुकड़ी, साबरमती, जवाई। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, खारी। अगला क्वेश्चन है गाइस, वह झील वह झील जिसमें एक टापू पर आइसलैंड रिसोर्ट नामक होटल बनाया गया है, डीडवाना, सांवर, जयसमंद, राजसमंद। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। जो भी लोग सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, जयसमंद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है गाइस, कीमत लेकर दूसरों को उनकी आवश्यकताएं की वस्तुएं बेचना, सेवा करना और इस प्रकार जीविकोपार्जन करना, ये क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है व्यापार। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है गाइस, अगला क्वेश्चन है, C A Z R I की स्थापना कब हुई थी? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा, वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राज्य में इमारती पत्थर विकास केंद्र की स्थापना कहाँ की गई थी? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा, राज्य में इमारती पत्थर विकास केंद्र की स्थापना कहाँ की गई थी? ये की गई थी सीतापुरा जयपुर में। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। इंडो बाजार डॉट कॉम है, सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं, सॉरी ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं, अंतरराष्ट्रीय व्यापारिक क्षेत्र, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा, राज्य में सूचना तकनीकी पार्क की स्थापना की गई है, सांगरिया जोधपुर, सीतापुरा जयपुर, भिवानी अलवर या फिर चुमकी अलवर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, सीतापुरा जयपुर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस। क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। इसमें आपका 91 क्वेश्चन जो था वो छूट गया है। क्वेश्चन देखिएगा आप लोग 92, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी? ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, अनुच्छेद एक सौ चौसठ। गाइस अगला क्वेश्चन है, मंत्री परिषद की कार्य कुशलता के लिए आवश्यक है। मंत्री परिषद की कार्य कुशलता के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? उपरोक्त सभी। जो भी बच्चे डी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, भारत में पंचायती राज को प्रारंभ करने वाले राज्यों में राजस्थान का स्थान कौन सा है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहला ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, वह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जिसके सभी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बांसवाड़ा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, राजस्थान में स्थानीय प्रशासन हेतु छावनी मंडल ये कहां पर स्थित है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। नसीराबाद, अजमेर। ऑप्शन सी है जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस। क्वेश्चन क्या है ये आप पढ़िएगा। प्रदेश में सर्वाधिक प्रदेश में सर्वाधिक कीटनाशी रसायनों की खपत कौन से जिलों में होती है? कोटा, बारा, ए और बी, राजसमंद एवं भीलवाड़ा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कोटा और बारा। अगला क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान में सीड मल्टीप्लिकेशन फॉर्म की जिस जगह स्थापना की गई है निम्न में से वह जगह कौन सी है? रोजड़ी बीकानेर, नदबई भरतपुर, झोटवाड़ा जयपुर, सेवर भरतपुर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन ए है आपका जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, रोजड़ी बीकानेर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेगा गाइस, क्वेश्चन है कि राजस्थान में पूर्वी आर्द्र प्रदेशों की प्रमुख उपज कौन सी है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। राजस्थान में पूर्वी आंध्र प्रदेशों की प्रमुख उपज जो है वो कौन सी है? गेहूं व चना। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गाइस, चौमू एवं डींग किस फसल के लिए अग्रणी है? सीताफल, संतरा, बेर, चीकू। ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, बेर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, निम्नलिखित में से किस राजा के दरबार में विभिन्न विषयों की बाईसी बाईस उपस्थित थी? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा।
ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, महाराजा जगत सिंह, महाराजा जगत सिंह, ठीक है। कौन सा शब्द युग्म सही है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सुनारी झुंझुनू, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन युद्ध कहा गया है? हल्दी घाटी के युद्ध को, दीवर के युद्ध को, शामिल के युद्ध को, सिंगोली के युद्ध को। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, दीवर के युद्ध को। अगला क्वेश्चन है गाइस, महाराणा उदय सिंह को किस उपनाम से भी जाना जाता था? परमवीर, महाराणा, मोटा राजा, इनमें से कोई नहीं। महाराणा उदय सिंह को मोटा राजा के नाम से भी जाना जाता था। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गाइस, निम्नलिखित में से किसने 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार के अवसर पर लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका था? सरदार हरदयाल सॉरी सरदार हरलाल सिंह, ठाकुर छतर सिंह, ठाकुर जोरावर सिंह बारहट, ज्वाला प्रसाद। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठाकुर जोरावर सिंह बारहट। अगला क्वेश्चन है गाइस कि बांगड़ के गांधी किस जिले के निवासी थे? जोधपुर, डूंगरपुर, उदयपुर, जालौर। बांगड़ के गांधी किस जिले के निवासी थे? जो बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, डूंगरपुर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गाइस, शीकला, झिरड़ा, नेत्रा तथा गिड़गिड़ी संबंधित है। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। दही बिलौने से, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, करवा चौथ का व्रत कब मनाया जाता है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। करवा चौथ का व्रत कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस। क्वेश्चन है कि चेतावनी का चुगत्या के रचयिता थे। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, केसरी सिंह बारहट। अगला क्वेश्चन है गाइस, अणुव्रत आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। अणुव्रत आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया है? आचार्य श्री तुलसी जी। ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गाइस, किस जिले में राज्य सरकार सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन करती है? परबतसर, गंगानगर, महेंद्रगढ़, नागौर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, नागौर। अगला क्वेश्चन है गाइस, महल एवं फव्वारों के लिए प्रसिद्ध नगर कौन सा है? अजमेर, भरतपुर, डींग, जोधपुर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। राजमहल सॉरी महल एवं फव्वारों के लिए प्रसिद्ध नगर है डींग। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस। क्वेश्चन है, राजस्थान के किस भाग में नौटंकी तथा रामलीला अधिक लोकप्रिय है? दक्षिणी, पूर्वी, उत्तरी, पश्चिमी।
ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, पूर्वी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है गाइस, जयपुर में किस स्थान पर अधिकांश सांस्कृतिक गतिविधियां संपन्न होती हैं? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जवाहर कला केंद्र में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, राज्य का कौन सा शहर झीलों की नगरी कहलाता है? उदयपुर, जयपुर, भरतपुर, कोटा। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उदयपुर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मिट्टी में खारापन व क्षारीयता की समस्या का समाधान है अधिक सिंचाई, खेतों में जिप्सम का उपयोग, हरी खाद, उपरोक्त में से कोई नहीं। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, खेतों में जिप्सम का प्रयोग। अगला क्वेश्चन आएगा, इस निम्नलिखित में से किसे भोमट के नाम से जाना जाता है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। मेवाड़ में भील आबादी वाला क्षेत्र, जो भी बच्चे डी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। अभ्रक ईंट उद्योग राजस्थान में केंद्रित है, उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़ या फिर धौलपुर। अभ्रक ईंट उद्योग ये आपके भीलवाड़ा में केंद्रित है। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है राजस्थान के किस जिले में झूमिंग प्रणाली की वालेरा खेती होती है? डूंगरपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा, ये सभी। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा। राजस्थान का पहला गिरल लिग्नाइट थर्मल पावर प्रोजेक्ट किस जिले में स्थित है? बाड़मेर, अजमेर, अलवर, भरतपुर। जो बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली सारी नई वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। आज का टारगेट रहेगा इस वीडियो पर 200 लाइक का। यदि इस वीडियो पर 200 लाइक आते हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए और भी वीडियो ला सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।